वर्तमान में विधान सवा के चुनाव लगवग पांच राजियों में हैं तेकिन सबकी नजर बंगाल विधान सवा चुनाव कर हैं बंगाल में हर रोज नया खेला हो गए नमस्कार आप देख रहे हैं दिक अंटाप मैं हूं प्राफुर बंगाल चुनाव से पहले कई विधायकों के पार्टी चोड़ने या दूसरे राजनेतिक पार्टी के नया में सवार होने की खबरे हर रोज सुर्ख्या बटोरती थी टीमसी के विधायक वीजेपी में सामिल हुए लेकिन आज गंगा को छूल्टी बहती नजर आई आप में टीमसी को कितना लाग होता है इस मौके पर डिरेक ओब्रायन सुदीप बंदो परध्याय और सुबरत मुखर्जी मजूद थे यसवन सिना कुलकता इस्तीत पार्टी मुख्याले में जाने से पहले और टीमसी में सामीर होने से पूर्ब ममता वर्रदी से मिलें उनके लेकिन उनके बेटे जैन्त सिना जारखन के हजारी बाग से बीजेपी के लोकसावा सांसद हैं वहीं पीता यसवन सिना बागी हो गया है यसवन सिना मोधी सरकार के जबरदस्त आलोचक रहे हैं 2014 के बाद मनमुटाव शुरू हो गया था बीजेपी में आंदेखी के बाद लिए भाजपा से बाहर का रास्ता अक्तियार कर लिया भाजपा के कटू आलोचक के रूप में देश भर में मोधी सरकार की आलोचनात करने लगे आपको याद होगा यसवन सिना इस से पहले बिहार चुनाओ के दोरान एंडिये सरकार के खिलाप मुहिम चला चुके हैं वह उत्तर परदेश के चुनाओ के दोरान भी अकलेश के मंच पर नज़र आये थे लेकिन यस्वन सिना का राजनेतिक सफर अब बंगाल चुनाओ में कितना कारगर सावित होगा चुनाओ कर नामों पर निवर करता है तीमसी का दामन थामते एक बार फिर बीजेपी पर हमलाव होते हुए दिखे तो मैं आपसे कहना चाहूंगा कि देश जो है वो एक बहुत अद्भुत परिस्थिति से आज के दिन बुजगा है बहुत अद्भुत परिस्थिति इसलिए है कि अभी तक जिन वैल्यूस को जिन मुल्यों को हम बहुत महत्तों देते थे और यह सूच के चलते थे कि इस पर सब कोई अमल करेगा ही हमारे प्रजातन तुम्हें है आज वो मुल्यों खत्रे में है लेकिन लंबे समय तक बीजेपी के नेता रहे यश्वान सिन्हा ने अटल व्यारी वाजपेई के समय को याद करते हुए कहा कि अटल जी के समय बीजेपी सर्व सम्मत्ती में विश्वास करती थी लेकिन आज की मौजूदा सरकास सिर्फ कुचलने और जीतने में विश्वास करती है उन्होंने सवाल भी किया आज बीजेपी के साथ कौन खाड़ा है वाईन सिन्हा ने कहा कि देश इस वक्त संकट में है संवेधानिक संस्ताओं को कमजोर करने की साजी सरची जा रही है उन्होंने कहा कि परजातंत की ताकत परजातंत की संस्ताय होती है आज लगबग हर सनस्ताय कमजोर हो गई है उनमें देश की नियाई पालिका भी शामिल है हमारे देश के लिए ये सबसे बड़ा खत्रा पैदा हो गया है बंगाल में मम्ता का चोटील होना यशौन सिना का टीमसी का जंडा थामना वहीं बीजेपी में मित्फुन चकरवर्ती का शामिल होना अब बंगाल चुनाओं का परणाम किस करवट लेता है देखना बाकी है तक तक देखते रहे हमारे चैनल दीक अंटाब को और हाँ लाइक कीजिए शेर कीजिए सबस्क्राइब जरू कीजिएगा हम यूट्यूब, फेस्बुक, ट्विटर और इंस्टा सभी जगा मज़ूद है शुक्रिया